कांग्रेस पार्टी को तो आज ये बताना चाहिए कि कौन है इस षड्यंत्र का सौदागर। जिस प्रकार से कांग्रेस के नेताओं ने NGO, कुछ मीडिया के लोग और कुछ अफसरों के साथ मिलकर एक षड्यंत्र का महागठबंधन बनाया था गुजरात दंगों को लेकर, आज उस महागठबंधन को supreme court ने पूर्ण तरीके से ध्वस्त किया है। और ध्वस्त करते समय supreme court ने कई सारी बातें निष्कर्ष के रूप में, फाइंडिंग्स के रूप में बताई है कि किस प्रकार से तीस्ता सेतलवाद एंड कंपनी ने लगभग 16 वर्षों तक अल्टीरियर डिजाइन के तहत इस मामले को खींचने का काम किया। किस प्रकार से कुछ अफसरों ने, जो डिसग्रंटल्ड ऑफिसर्स थे, अन्य लोगों के साथ मिलकर एक साजिश के तहत सनसनी फैलाने के लिए झूठे चीजों का प्रचार किया, प्रसार किया, फैब्रिकेटेड एविडेंसेस पेश किए। किस प्रकार से अलग-अलग विटनेसेस को, दो डजन से ज्यादा विटनेसेस को ट्यूटर किया गया, जिसमें कि जाकिया जाफरी भी थी। और supreme court तो यहां तक भी गई ये कहने में कि तीस्ता सेतलवाद के एंटीसीडेंट्स को देखना होगा। जो व्यक्ति अपने आप को ह्यूमन राइट्स का एक्टिविस्ट कहता है, वो किस प्रकार से एक विद्वेषपूर्ण भावना के तहत इस पूरे मामले को परसिक्यूट कर रहा था और जाकिया जाफरी जैसी पिटिशनर का इमोशनल एक्सप्लॉयटेशन अर्थात शोषण भी कर रहा था। ये वो लोग हैं जिन्होंने विक्टिम हंटिंग की है और विक्टिम प्रॉफिटियरिंग की है। किस प्रकार से दंगा पीड़ितों के नाम पर करोड़ों रुपए अपने NGO में लिए, कहीं केंद्र की सरकार की तरफ से मिले, कहीं अन्य स्रोतों से मिले, एफसीआरए का वायलेशन किया गया और जो पैसा इन पीड़ितों के लिए था वो पैसा अपनी वाइन, अपनी चॉकलेट्स, अपने जूते, अपने मेकअप के लिए खर्च किया गया। मतलब कि ये सारी की सारी पिटीशन जो लगाई गई, ये पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन नहीं था, ये प्रायोजित इंटरेस्ट लिटिगेशन, ये पॉलिटिकल इंटरेस्ट लिटिगेशन एंड ये पैसा इंटरेस्ट लिटिगेशन था। और आज जब कार्रवाई हो रही है supreme court के कहने के बाद, supreme court के निष्कर्ष के बाद, आदेश के बाद, तो कुछ लोग इसमें भी विक्टिमहुड कार्ड खेल रहे हैं। क्या supreme court तीस्ता सेतलवाद को विक्टिमाइज कर रहा है? क्या गुजरात हाई कोर्ट की, जिसकी भी यही फाइंडिंग थी, वो तीस्ता सेतलवाद को विक्टिमाइज कर रही है? क्या लोअर कोर्ट की भी जो फाइंडिंग थी वो भी विक्टिमाइज कर रही है? तो इस प्रकार का अविश्वास कोर्ट और कानून प्रणाली में केवल कांग्रेस पार्टी के लोग कर सकते हैं, जो इस षड्यंत्र के असली सौदागर हैं।